कूरला के जागरती नगर स्थित जैबुद्ध विकास सौसाइटी में स्वाभिमानी महिला विकास मंदल किया ध्यक्षा मनाली ताई गवली जी द्वारा मुप्त आरोगे शिवर का यह जन किया गया इस आरोगे शिवर में लोगों ने बढ़ चरकर हिस्ता लिया और स्वास्ते संब्धित जात करवाई इसी दोरान आरपी आई के राष्टे प्रवक्ता अभिनाश महातेकर जी का कहना था कि महाराष्ट्र में और पुरे देश में इस विशे को लेके जो कारेकरता महा वर्ग है वो आज ये सेलिब्रेशन कर रहा है यहाँ पे मनाली गवली के नितरुत्वा में स्वाभिमानी महिला विकास मंडल की तरफ से ये कारेकरम आयोजित किया है जिसमें एक तो जो वैक्सिनेशन का जो का काम कर रहे है ये सर्वाइकल कैंसर वैक्सिन जो अभी अभी जिसका संशोधन हुआ है और अभी भी ये महिलाओं में ज़्यादा पॉपिलर नहीं है उसके बारे में बहुत से उनके गईड समझ है तो ये वैक्सिनेशन देने का प्रयास यहाँ पे वो कर रही है शासन की तरफ से इस वैक्सिन की पॉपिलरिटी बढ़ाने में प्रोग्राम अभी अभी शुरू हुए है लेकिन उसके एक कदम आगे बढ़के ये मंडल काम कर रहा है और ये एक्चुली वैक्सिनेशन देने का काम यहाँ पे कर रहा है ये बड़ी बात है इसी प्रकाम मना देता है गवली जी का कहना था कि सबसे पहले में सभी मेरे महिलाओं को आज महिला दिन की शुपकामनाएं देती हूँ और इस महिला दिन के वज़े से जो मैंने आज ये प्रोग्राम आयजुद किया है मोफत सर्वाइकल कैंसर वैक्सिनेशन ये इंजेक्शन है जो हमें जो आगे चलके कैंसर होता है 90 परसंट तू 80 परसंट महिलाओं को ये कैंसर से गुजरना पड़ता है और उमर के 40-45 साल में ये महिलाओं को अपनी बच्चे दानी निकालनी पड़ती है इस कैंसर के वज़े से तो ये हो नहीं इसका एक प्रिवेक्शन एक्शन बोलके हम लोग ये वैक्सिनेशन इंजेक्शन दे रहे है उसी प्रकार सैनिट्री नैपकिन्स का भी हम लोग दे रहे हैं मुफत में और मैं चाहती हूँ कि ये दोनों चीजे सरकार अपनी तरफ से मुफत में की क्यूंकि इस चीज़ पर महिलाओं का अधिकार है और महीलाओं को हम कैंसर होने के बाद या कैंसर का प्रभोधन इसके पर लाखो रूप्या खर्चा करती है गवर्मेंट लेकिन कैंसर नहीं हो या नहीं होना चाहिए इसके लिए कैसा वेक्सनीशन भी है अगर तुम उसको दोगे तो आगे चल के तुमको रियलिया निकालनी नहीं पड़ेगी cancer मुक्त महभारत के लिए सबसे पहले मैं सबको अंतराश्चे महिला दिवस की हार्दिक शुबेचा देखती हूँ यह जो हम चेक अप कर रहे हैं इसे VIA कहते हैं जिसे Visual Inspection by Acetic Acid यह एक तरीके का solution है जो हम गर्बशे के मुँपे डालते हैं और उसके बाद हम चेक करते हैं कि उसमें कोई बदलाव नजर आ रहे हैं अगर कोई असमान या नजर आए तो हम तुरंथ ही उस patient को आगे की जाच के लिए जो बड़ी जाच है उसके लिए भेजा जा सकता है तो यह हमारा जो ground level जो हमारा first test होता है जो हम society में कर सकते हैं मास में कर सकते हैं यह test यहां किया जा रहा है ताकि हम लोग उसमें से जो हम लोग को लगता है कि यह patients को जरूरत है आगे की जाच कराने की तो उसे hospital में refer कर दिया जा सके कैमरामेन देव केसान John Stephen, SCN TV News, मूंबई